नमस्ते दोस्तों आप सबका स्वागत है हमारे अपने यूटूब चैनल क्रिटिकार एंबुलेंस फॉर यू लास्ट वीडियो में हम लोगों ने देखा था कुछ जानकारी लिथी CPR के बारे में आज वही जानकारी को हम आपके समने प्रैक्टिकल डेमो के रूप में दिखाने वाले है आज हमारे साथ है डॉक्तर भागिश्री गुडगिला जो ACLS, BLS इंस्टर है हमारे एंबुलेंस सर्विसेस के सबसे सीनियर डॉक्तर है यह आज आपको बताएंगे जो आम लोग है, मतलब जो घर पे रहते, non-medicos है जो hospital में नहीं है, इन लोगों को CPR यानि compression किस तरह से करने चाहिए इसका live डेमो आपको हमारे मैडम देंगे, thank you नमस्ते, मैं डॉक्तर भागेश्टी, मैं आज आपको बताऊंगी CPR किस तरह से दिया जाता है अभी CPR मतलब क्या है, CPR का मतलब है cardiopulmonary resuscitation इसमें हम जिन लोगों का heart बंध हो चुका है, उनको chest compression देकर heart शुरू रखने की कोशिश करते है ताकि उनके जो सारे organs है, vital organs जिसको बुलते हैं, जैसे कि brain उन तक blood flow रहे, blood circulation रहे और अगर वो फिर से उनका restart हो जाता है heart, तो आगे उनकी जिन्दगी अच्छी बनी रहे CPR देने के लिए हमको confirm करना जरूरी है कि heart बंध हो चुका है तो हम एक उधारंड के तोर पर बताते हैं, मान लीजिए ये grass है और ये घर पर बेहोश पाए गया है तो हम इनको पहले flat surface पर लेंगे, या अब हमने इनको flat surface पर ले लिया है अब एक चीज़ करेंगे, हम इनका response टेक करेंगे, उसके बाद हम किसी को मदद के लिए बुलाएंगे तो मदद के लिए हम किसी पहचान के डॉक्टर को बुला सकते है या फिर 101 के ambulance को बुला सकते है अंकल कहते हैं, कहते हैं, इनका कोई response नहीं है देखा, आपने इनका response नहीं है, पहली चीज़ हमने देख ली है अभी दूसरी चीज, heartburn है, इसका time, सांस नहीं चल रही है तो हम उनकी ठाती के पास देखेंगे, वहाँ कोई हलचल नहीं रही इसका मतलब सांस नहीं चल रही है तीसरी चीज़ हमको देखनी है, तीसरी चीज़ पल्स उनकी है, यानि तो यह जहां हमारी गर्दन के पास central circulation की पल्स होती है, केरोडीर पल्स वो हमको देखना है, कम से कम 10 सेकंड, 5 से 10 सेकंड के बीच में आप देखेंगे, confirm करेंगे कोई पल्स नहीं रही, तो आपको chest compression शुरू करना है, chest compression की क्या कौन सी जगर हैगी chest compression हम देंगे center of the chest में, यह जो हमारा heel of the hand रगता है, heel इसको हम center of chest, मतलब nipple के बीच में जो line draw करेंगे, वहाँ पर से हमको जाकर इस तरह हाथ रखना है इस तरह से हम 100 से 120 ऐसा पर मिनिट को देंगे, आपने देखा होगा कि मैंने हाथ पूरे straight रखे है मेरा shoulder line patient के sternum के line में है, इस तरह से पूरा जुखना है और shoulder से ही pressure देना है जो depth बनेगी वो हमारी 5-6 cm बनेगी, उससे जादा नहीं और heart container भड़ा कर नहीं रखना है, उपर करना है तक कि heart को face से फूलने को space में ले, दूसरा का दो मिनिट तक आप इस तरह से compressions देंगे और बीच में किसे ने interrupt भी किया, तो आप किसी की नहीं तुनेंगे दो मिनिट के बाद आप फिर देखेंगे, pulse eye है या नहीं और फिर अगर फिर pulse eye दिखती है, आप तुरंथ help के लिए किसी को बुलाएंगे इनकेस आपके सामने कोई collapse हुआ है, पहले आप help के लिए बुलाएंगे किसी को जैसे अपने पास 108 का emergency ambulance है या फिर आप किसी पहचान के दॉक्टर को भी बुला सकते तो इस तरह से हम CPR देंगे तो दोस्तों आप लोगों ने अभी देखा, मैडम ने आपको बहुत अच्छे से समझा के बताया live demo दिया है, कोई अगर घर पे बेहोश हो जाता है, या उसकी दिल की धरकन बंद हो जाती है मैंने पहले भी आपको बताया था कि मेडिकोज लोगों के हिसाब से और नौन मेडिकोज लोगों के हिसाब से CPR की व्याख्या थोड़ी सी बदल जाती है, CPR अगर मेडिकोज हो, कोई अस्पताल में काम करता हो तो उनके लिए सांस, अंबू वेंटिलेशन, कॉम्प्रेशन ये सभी चीज़े आती है लेकिन जब लेमैन हो या कोई आम आदमी हो तो उनके लिए सिर्फ कॉम्प्रेशन ही जादा ज़रूरी होते है मेडम ने आपको अभी बताया कि कोई अगर बेहोश होता है तो उसे पहले जमीन पर लेटाना है कोई अस्पताल या नजजी की कोई डॉक्तर हो या और कोई पांस का इंसान हो जिसे मेडिकल फिल के बारे में पता हो उन्हें फोन करके बुलाना है मेडिकल सर्विस को बुलाना है ना कि रोगी को उठा के तुरन भागते वे जाना है सांस चेक करना है, रिस्पॉंस चेक करना है, पल्स चेक करना है और कॉंप्रेशन स्टार्ट करना है, जब तक कोई रिस्पॉंस या कोई मेडिकल सर्विस नहीं आती है, तब तक, धन्यवाद.